Hello friends, myself NikitaTiwari और आज आप देख रहे हैं मेरा चैनल Teachingsubjects। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Achievement Test के बारे में, जिसकी आप फाइल आपको बनानी है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको सीखना है कि कैसे Achievement Test को बनाना है, कैसे क्वेश्चंस बनाने हैं, वो सारी चीज़ें डिटेल में मैं आप इसको इस वीडियो में बताऊंगी, ताकि आप वो चीज़ें सीख जाओ और कॉपी पेस्ट ना करो किसी की, मतलब किसी का देख के आप ना करो, बल्कि आप खुद से वो चीज़ें बनाओ। क्योंकि एक टीचर का काम यही होता है कि आ, वो स्टूडेंट को इतने काबिल बना दे कि वो खुद से उस काम को कर सकें। तो सेम वही मैं यहाँ आपके साथ इस वीडियो में करूँगी। मैं आपको अच्छे से ये चीज़ें सिखा दूँगी कि आप कैसे Achievement Test बनाएंगे, कैसे उसका पूरा फॉर्मेट रहेगा और कैसे क्वेश्चंस को आपको मेक करना है। हम्म? तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो उपलब्धि परीक्षा पत्र होता है, Achievement Test होता है, उसमें क्या होता है, आपका प्री टेस्ट होता है और पोस्ट टेस्ट होता है। प्री टेस्ट वो होता है जो आप स्कूल में जाने से पहले बच्चों का, अ, ये जैसे कि आप, आप स्कूल गए हैं और बच्चों के टीचर ने उनको पहले से पढ़ा रखा है कोई चैप्टर, आपने उसका उस, उनका टेस्ट ले लिया और देखा कि उनके मार्क्स कैसे आते हैं। फिर पोस्ट टेस्ट में आप क्या करेंगे, आप जाएंगे, आप बच्चे को पढ़ाएंगे और फिर उस चैप्टर का टेस्ट लेंगे और देखेंगे कि आपके पढ़ाने के बाद बच्चों के मार्क्स में कितना चेंजेस आया है, और फिर उसको कंपैरिजन करेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे, देखेंगे कि क्या आपके पढ़ाने से उनमें कोई पॉजिटिव चेंज आया या फिर नहीं आया, या फिर आपको अपनी टीचिंग और बढ़िया करने की ज़रूरत है, या बच्चों की जो पहले के टीचर्स हैं वो ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं पढ़ा रहे, आपने ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ाया है, वो सब आपको इसमें एनालाइज करना होता है एंड में, और फिर आपको निष्कर्ष निकालना होगा लास्ट के पेज पे। तो सबसे पहले जो भी आपकी फ़ाइल बनेगी उसमें आपको पहले पेज पे जो है आपको इंट्रोडक्शन देना होगा कि Achievement Test क्या होता है, उपलब्धि परीक्षा पत्र क्या होता है और उसके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, उसके उद्देश्य क्या हैं आपका कराने के Achievement Test. यही कि बच्चे के, ए, नॉलेज का पता चलेगा, पता चलेगा कि आपका जो टीचिंग है कितना सक्सेसफुल हुआ। तो ये दोनों चीज़ें तो आपको मिल जाएंगी, आपकी बुक्स में भी मिल जाएंगी, और इसके साथ साथ, अ, अगर आपको, अ, इंटरनेट पर चेक करोगे तो भी मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो आप मेरे को comments box में कमेंट कर देना, मैं टेलीग्राम में आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दूँगी, इंट्रोडक्शन और एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स का सारा डिटेल। हम्म। उसके बाद फिर आपको ये दो पेज आपके हो जाएंगे। उसके बाद थर्ड पेज पे आपको क्या होगा, वेटेज देना होगा। जब भी हम क्वेश्चन पेपर बनाते हैं तो हमें उसमें वेटेज देना होता है कि हम किस चीज़ के ऊपर कितना फोकस करेंगे, किस चीज़ पे कितने क्वेश्चन होंगे, किस चीज़ के, कि अगर नॉलेज है तो नॉलेज के कितने क्वेश्चन होंगे, अंडरस्टैंडिंग के कितने क्वेश्चन होंगे, कितना परसेंट हम देंगे, वो सारी चीज़ें इसके अंदर हम देखते हैं। तो जब आप इसको चार तरीके से आपको वेटेज देने होते हैं। एक होता है ऑब्जेक्टिव के आधार पर, अनुदेशनात्मक ये सॉरी अनुदेशनात्मक उद्देश्यों के आधार पर, वेटेज देना, भार का वितरण, भार मतलब वेटेज होता है का वितरण। K U A S, K U A S क्या है? नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन और स्किल है। नॉलेज में आपको थर्टी परसेंट का वेटेज देना होता है। जैसे अगर ट्वेंटी फाइव मार्क्स का पेपर है तो आप उसमें से थर्टी परसेंट जो क्वेश्चन है वो आप नॉलेज के पूछेंगे, फोर्टी परसेंट जो है आप अंडरस्टैंडिंग के पूछेंगे और ट्वेंटी परसेंट एप्लीकेशन और टेन परसेंट आपको स्किल के पूछने होंगे बच्चों से। अब परसेंटेज कैसे निकालते हैं वो भी देख लो। ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ये ट्वेंटी फाइव मार्क्स का अगर पेपर है उसमें आपको फोर्टी परसेंट है, फोर्टी परसेंट है तो आपको फोर्टी अपॉन हंड्रेड करके ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, उसके बाद ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा फिफ्टीन, दो दूनी चार, पाँच दूनी दस, मतलब दस नंबर का जो आपका है वो आपको अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन दस नंबर के होंगे आपके। तो इस हिसाब से आपको सबका निकालना होगा ट्वेंटी फाइव में से कि एप्लीकेशन के कितने नंबर के क्वेश्चन आप पूछेंगे और स्किल के आप कितने नंबर के क्वेश्चन पूछेंगे, ये निकाल के फिर उसी हिसाब से आपको देना होगा। ये अच्छे से सीख लो। सेकंड है आपको प्रश्नों के आधार पर भार का वितरण करना होगा कि आप कैसे क्वेश्चंस कर रहे हो उसके आधार पे, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट आंसर या लॉन्ग आंसर। आपने वेरी शॉर्ट के कितने क्वेश्चन रखे हैं, शॉर्ट के आंसर के कितने रखे हैं और लॉन्ग आंसर के कितने क्वेश्चन रखे हैं, वो इसके अंदर आएगा। थर्ड में है कि विषय वस्तु के आधार पर कि आपने कौन से चैप्टर को कितना इंपॉर्टेंस दिया है। अगर आपने हिस्ट्री, पोल साइंस या हिस्ट्री इनके जो भी आपके चैप्टर्स हैं उसमें आप बताओगे कि आपने किसको कितना वेटेज दिया है। फर्स्ट चैप्टर को दस नंबर का है, सेकंड चैप्टर पंद्रह नंबर का है, जो भी आप अपना डिसाइड करोगे, जो भी चैप्टर्स आप ले रहे हो वो। ये सारी चीज़ें इसकी टेबल में आपको दिखाऊंगी, इसलिए बस फॉर्मेट्स पहले समझ लो कि ये आपके होगा थर्ड पेज पे ये वाले पॉइंट्स आ जाएंगे। उसके बाद ये सी है, इसमें आपको टोटल चार पार्ट होते हैं वेटेज के, इस फोर पार्ट में आपको दिखाना होगा जो हम नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। बाद जो फोर्थ आप दोगे वेटेज वो होगा कठिनाई के स्तर के आधार पर कि आप जो क्वेश्चन है वो कितने कठिन बनाओगे, उसमें इजी होगा, वेरी इजी, इजी और डिफ़िकल्ट, ये थ्री पार्ट होते हैं, इन थ्री में आपको रखना होगा। जो वेरी इजी क्वेश्चन है वो थर्टी टू परसेंट होंगे, ईजी फोर्टी परसेंट और difficult twenty eight percent. Very easy वो होता है जो सारे बच्चे जिनके आंसर दे देंगे, ईजी होता है जो कि जो एवरेज स्टूडेंट्स होते हैं क्लास के वो देंगे, और जो डिफ़िकल्ट होता है वो जो, जो क्लास के आपके इंटेलिजेंट स्टूडेंट होते हैं वो ज़्यादातर इसके आंसर दे देते हैं। जो जो जिनकी भी पोजीशन आती है वो इसमें आता है। और जो पेपर में थर्टी थ्री परसेंट रखते हैं ना कि बच्चे पास हो जाएंगे, वो इसलिए रखते हैं ताकि कम से कम थर्टी थ्री परसेंट जो भी बच्चा लेके आ रहा है वो पास हो जाए, इसीलिए वेरी ईजी इतने रखेंगे और एक दो क्वेश्चन ईजी से भी वो सॉल्व कर सकें और पास हो जाएँ। फिर आता है खाका निर्माण। इसके बाद जब ये पूरा फोर उद्देश्य आप डिसाइड कर लेते हो चार तरीके से जो वेटेज देने के बाद, फिर यही जब आप प्रेजेंट करोगे अपने ब्लूप्रिंट में तो आपका वो ब्लूप्रिंट अच्छे से बन जाता है। और ये कैसे बनेगा ये मैं आपको अच्छे से दिखाऊंगी भी। फिर आपका आता है कि आपको प्रश्न पत्र बनाना है।
फिर आप जो भी अपना क्वेश्चन पेपर बनाओगे, क्वेश्चन पेपर में आपको कैसे क्वेश्चन बनाने हैं वो मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखा के और फिर बताऊंगी अच्छे से। फिर प्रश्न पत्र को अंतिम रूप देना, फाइनल टच दोगे कि मैंने इतने मार्क्स के ये भी रख लिया, वो भी रख लिया सब। फिर उपलब्धि परीक्षा का संचालन, क्लास में आप टेस्ट लोगे, सिक्स पे आप उसके आंसर की भी बनाओगे, अंक वितरण तालिका बनाओगे, मीन्स कि बच्चों को मार्क्स दोगे कि ए ए के इतने आए, बी के इतने, सी के इतने नंबर आए, फिर लिख दोगे। उसके बाद उपलब्धि परीक्षा का प्रतिवेदन, रिपोर्ट बनाओगे कि आपने जो भी टेस्ट लिया वो कैसे लिया, मॉर्निंग में लिया, फिर आपको क्या प्रॉब्लम्स हुई, फिर रिजल्ट कैसा रहा बच्चों का, वो सारा यहाँ पे कर दोगे। फिर दिखाओगे कि डायग्राम बना के ऐसे आप कि आपका प्री टेस्ट और पोस्ट टेस्ट का ऐसे तो किसमें क्या डिफरेंस है, प्री और पोस्ट में आपसे ज़्यादा बच्चे सीख रहे हैं या फिर उन टीचर से ही सीख रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर दोगे। फिर लास्ट वाले पेज पे आपको निष्कर्ष लिखना होगा कि मेरा जो भी था ये Achievement Test, वो मैंने टेस्ट लिया और मैंने देखा कि बच्चे जो हैं मेरे पढ़ाने के बाद ज़्यादा बेहतर तरीके से सीखना स्टार्ट कर दिए हैं। वो सारा आप इसको अंतिम में निष्कर्ष निकाल के अपना जो भी फाइल है वो ओवर कर दोगे। अब हम देखेंगे कि आपको जो भी ये चार मैंने आपको बताए थे वेटेज वाले पॉइंट्स, वेटेज वाले पॉइंट्स, तो ये कैसे बनाने हैं, इसका पूरा डायग्राम मैं आपको दिखाती हूँ और वैसे वैसे ही आप अपना बना लेना। हम्म? तो ये आपका फर्स्ट था जो अनुदेशनात्मक उद्देश्य के आधार पर भार का वितरण, जो कि मैंने आपको बताया था। सेम ऐसे आपको डायग्राम बनाने हैं, ऐसे बनाओगे और फिर जो भी ज्ञानात्मक है उसका थर्टी परसेंट, अंडरस्टैंडिंग का फोर्टी परसेंट, एप्लीकेशन का ट्वेंटी परसेंट और स्किल का टेन परसेंट। ये आपको फर्स्ट टेबल में लिख देना है। फिर सेकंड टेबल में आपका आएगा प्रश्नों के प्रकार के आधार पर कि आपने वेरी शॉर्ट कितने क्वेश्चन लिए, मार्क्स एक नंबर का है वेरी शॉर्ट, और वो दो क्वेश्चन लिए हैं तो दो एकम दो, तो आपके टोटल मार्क्स हो गए दो नंबर का। फिर शॉर्ट आंसर जो टाइप है वो आपके थ्री मार्क्स के हैं और आपने छः क्वेश्चन रखे हैं शॉर्ट आंसर के, तो छः छः तिया अठारह, ठीक है, तो ये अट्ठारह नंबर के हो गए। फिर आता है लॉन्ग आंसर, लॉन्ग आंसर का आपने एक क्वेश्चन रखा है, नंबर क्वेश्चन एक है और वो छः नंबर का है, तो छः एकम छः, तो आपका ये हो गया। तो टोटल आपके क्वेश्चन कितने हो रहे हैं, नौ क्वेश्चन होंगे और कितने मार्क्स का बनेगा पेपर आपका, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का। फिर आता है आपका थर्ड की कठिनाई के स्तर के आधार पर भार का वितरण, कि आपने कैसा ईजी और डिफ़िकल्ट का लिया है, तो वेरी ईजी आपने थर्टी टू परसेंट पूछे हैं, ईजी आपने फोर्टी परसेंट और डिफ़िकल्ट आपने ट्वेंटी एट परसेंट क्वेश्चन को पूछा है और टोटल अपना हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। फिर आएगा विषय वस्तु के आधार पर भार का वितरण, कि आपका जो भी चैप्टर्स हैं, इतिहास का जो भी, इतिहास का जो भी पार्ट है वो आपको यहाँ लिखना होगा, भूगोल का जो भी पार्ट है वो, और जो राजनीति विज्ञान का है वो उस चैप्टर का नाम लिखना होगा। फिर क्वेश्चन आपने सबके तीन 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 क्वेश्चन पूछे हैं हर सब्जेक्ट के और उसके मार्क्स दिए हैं नौ, जो फर्स्ट हिस्ट्री का चैप्टर है वो नाइन मार्क्स का है, भूगोल का चैप्टर सिक्स मार्क्स का है और राजनीति विज्ञान का आपका टेन मार्क्स का है चैप्टर। तो इस तरीके से आपने वेटेज दे दिया। अब जब इसको आप ब्लू प्रिंट पे उतारोगे सेम टू सेम, तो फिर आपका वो ब्लू प्रिंट जो है वो बढ़िया बनेगा और इसी को उतारना होता है। तो ये हमने दे दिया। अब मैं आपको ब्लू प्रिंट दिखाती हूँ।
ये जो है आपका ब्लूप्रिंट है और ऐसे ही आपको बनाना है। सबसे पहले आप यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लिखोगे तो उसमें अपने नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, स्किल और ग्रैंड टोटल, ये सारा टोटल मिला के क्या हो जाएगा। इसमें आप तीन तीन खाने बनाओगे, सब में तीन तीन बना दोगे क्योंकि हमने वेरी शॉर्ट, शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर के क्वेश्चन रखने हैं। Very short, short answer, long answer, सबके तीन तीन आपने बना दिए। उसके बाद फिर आपको हिस्ट्री का जो भी आपका चैप्टर है वो ले आया यहाँ यहाँ पे, और उसमें हमने शॉर्ट आंसर का एक क्वेश्चन है वो तीन नंबर का है, ये लिख दिया हमने। फिर हमने लिखा अंडरस्टैंडिंग में शॉर्ट आंसर का दो क्वेश्चन रखे हैं हमने तीन मार्क्स के। उसके बाद इसका टोटल क्या हो जाएगा, दो और एक तीन क्वेश्चन हो जाएंगे, और तीन ये क्योंकि दो क्वेश्चन है इसलिए तीन तीन छः हो जाएंगे, छः और तीन नौ, तो नौ नंबर के हो गए आपका फर्स्ट चैप्टर। हम्म, सेकंड में देखो ज्योग्राफी में हमने क्या लिया है, सेकंड में हमने पूछा है एक क्वेश्चन पूछा है वेरी शॉर्ट, वेरी शॉर्ट पूछा है एक क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन शॉर्ट आंसर वाला लिया है हमने जो कि तीन मार्क्स का है, और एक क्वेश्चन हमने एप्लीकेशन का लिया है, एप्लीकेशन का वो दो नंबर का है एक क्वेश्चन। हम्म, और फिर इसको अब हम अगर कैलकुलेट करेंगे तो दो तीन और एक, तीन चार पाँच छः नंबर के क्वेश्चन है। कितने क्वेश्चन है टोटल, एक दो तीन क्वेश्चन है। हम्म, उसके बाद आता है आपका next pol science. Pol science में आपने एक क्वेश्चन लिया है तीन नंबर का शॉर्ट आंसर, फिर इसमें एक क्वेश्चन है एक नंबर का, और आपका यहाँ पे लॉन्ग आंसर जो आपके स्किल से रिलेटेड आपने एक लॉन्ग आंसर लिया है वो छः नंबर का आपका है। तो टोटल आएंगे तीन क्वेश्चन, दस नंबर के हो जा रहे हैं। ये वाले आपके जो हैं ये मार्क्स हैं नंबर, और ये क्वेश्चन है नंबर, ये क्वेश्चन है, ये नंबर है और ये क्वेश्चन है। ओके, फिर यहाँ पे आपने इसका ग्रैंड टोटल लिख दिया। अब यहाँ पे इन सबका ग्रैंड टोटल लिख दिया हर लाइन का कि इसमें एक नंबर का एक ही क्वेश्चन है, इस वाले में दो क्वेश्चन है तीन मार्क्स के, फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन है एक मार्क्स का, तीन क्वेश्चन दो और एक, तीन क्वेश्चन है कितने मार्क्स के, यहाँ पे छः नंबर का हो जाएगा, छः सात आठ नौ, तो तीन तीन नंबर के हैं तो यहाँ पे नाइन मार्क्स के होंगे ये वाले। हम्म, फिर यहाँ पे इसका लिख देंगे और यहाँ पे इसका लिख देंगे सेम टू सेम। फिर आता है इसका ग्रैंड टोटल आपका। ग्रैंड टोटल में यहाँ पे आपका टोटल आ जाएगा कि वेरी शॉर्ट का आपने एक ही क्वेश्चन पूछा है एक मार्क्स का, फिर शॉर्ट आंसर में आपने दो क्वेश्चन पूछे हैं छः मार्क्स के, मतलब तीन तीन मार्क्स के दोनों, और यहाँ पे वेरी शॉर्ट में एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, यहाँ पे तीन क्वेश्चन है शॉर्ट आंसर टाइप के, तीन क्वेश्चन है तो तीन तीन नौ, नौ मार्क्स के हो जाएंगे, और एक क्वेश्चन शॉर्ट आंसर का दो नंबर का, और यहाँ पे एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का पूछा है। ग्रैंड टोटल आप देखोगे कि यहाँ से, यहाँ से आपका जो भी टोटल बन रहा है, यहाँ से लेकर जो भी टोटल बनेगा nine question twenty five marks के, और यहाँ से जो टोटल बनेगा कि nine question twenty five marks के, वो दोनों सेम होगा। जब यहाँ पे आपका ये सेम आ जाए तभी आपका जो भी है Achievement Test वो सही होगा। हम्म, तब आपका ब्लूप्रिंट हम मानेंगे कि सही बना हुआ है। तो ये ध्यान रखना अच्छे से। हम्म, ये पूरा ब्लूप्रिंट है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अगर आप बोलोगे तो मैं आपको टेलीग्राम पे भी सेंड कर दूँगी। हम्म, अब इसके बाद देखो आपको क्या करना होगा कि ये देखो, ये जो है ये क्वेश्चन पेपर है जो मैंने पूछे थे बच्चों से, अपनी सेवेंथ क्लास में लिया था मैंने, सेवेंथ बी में लिया था टेस्ट, तो उसका क्वेश्चन पेपर है ये। टोटल यहाँ पे हमारे नाइन क्वेश्चन होंगे जो मैं पेज पलट के भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखो सेवन एट और ये नाइन, ये टोटल नाइन क्वेश्चन है। और इन्हीं नाइन क्वेश्चंस में मैंने सीक्वेंस लगा रखा है कि पहले नंबर पे मैंने कौन से क्वेश्चन पूछे, सेकंड पे कौन से पूछे। तो ये ऐसे ही क्वेश्चन आपको बनाने हैं। अब मैं आपको थोड़ा आइडिया देती हूँ कि आप कैसे बनाओगे। तो जब भी आप नॉलेज वाले क्वेश्चन बनाओ तो उसमें आप खाली स्थान करा सकते हो, खाली स्थान करा देना और फिर मैचिंग करा देना। हम्म, मैचिंग करा सकते हो। जिनका आंसर आपको पता है कि नॉलेज वाले क्वेश्चन होते हैं जिनका आंसर सेम टू सेम वही रहता है, बदलता नहीं है और बच्चे भी वैसा का वैसा उतार देते हैं, तो जो प्रश्न उत्तर ऐसे होते हैं उनको आप इसमें ले सकते हो। तो ये चार नंबर के नॉलेज का हो गया क्वेश्चन। फिर आपके विचार में देखो अंडरस्टैंडिंग मतलब बच्चे की समझ को हम चेक कर रहे हैं, तो उसमें आएगा कि आपके विचार में मंदिरों के आसपास नगर क्यों विकसित हुए, कोई तीन कारण बताइए। अब बच्चा इसमें विचार करेगा और खुद से कुछ रीज़न दे सकता है, उसको ये समझ के ही आंसर करना होगा, इसलिए ऐसा क्वेश्चन है। फिर नॉलेज में देखो कैसा क्वेश्चन है कि प्रजातंत्र में संचार माध्यम किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हम्म, तो ये नॉलेज है और उसने पढ़ रखा है इसके बारे में, तो ये नॉलेज बेस्ड आपका क्वेश्चन हो गया। फिर जैवमंडल क्या है, ये भी नॉलेज बेस्ड है, एक नंबर का क्वेश्चन। फिर है कि अखबारों को प्रिंट मीडिया क्यों कहा जाता है, क्यों कहा जाता है। अब इसमें बच्चे काफ़ी सारे आंसर्स दे सकते हैं अपने अपने अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग, इसलिए ये अंडरस्टैंडिंग का हो गया क्वेश्चन। फिर आता है आपका सिक्स नंबर पे क्वेश्चन है कि ब्राज़ील के उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन इतने विशाल क्यों होते हैं। अब क्यों होते हैं, अब बच्चे खुद से दिमाग लगा सकते हैं, उन्होंने जो बुक में पढ़ा है और फिर खुद के वर्ड जोड़ के इसमें आंसर कर सकते हैं, इसलिए ये अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन है। फिर है आपके मत में लोग तंजावुर को एक महानगर क्यों मानते थे। अब हम बच्चे से कह रहे हैं कि आप विचार करके बताओ, तो ये अंडरस्टैंडिंग का हो गया आपका। फिर यहाँ पे आ जाता है नाइन्थ क्वेश्चन जो कि स्किल का है, स्किल का है ये कि क्या ये क्या है आपके मनपसंद संचार माध्यम का चित्र बनाइए तथा लिखिए कि वह आपको क्यों पसंद है। अब ये बच्चे अपने से बताएगा, क्योंकि हमने आई थिंक सिक्स नंबर का लिया था ये, तो ये सिक्स नंबर का यहाँ पे लिख देते हैं कि अब बच्चा अपनी पसंद से बताएगा कि मुझे कौन सा संचार माध्यम पसंद है और क्यों पसंद है, हाँ, और उसका चित्र भी बनाएगा वो। ओके, चित्र है ना, तो जहाँ पे भी चित्र बनाने से रिलेटेड आ जाएगा वो आपका हो जाएगा स्किल बेस्ड। हम्म, और फिर यह है कि आप वन को बचाने के लिए क्या करेंगे, ये भी आप ऐड कर सकते हैं कि वो आप बच्चा खुद से बताएगा कि मैं वन को बचाने के लिए क्या कर सकता हूँ।
इसके अलावा मैंने एक और टेस्ट लिया था बच्चों का, ये प्री टेस्ट या पोस्ट टेस्ट में से ही है कोई, तो ये भी आप देख लो, इसमें भी सेम वैसे ही नॉलेज अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन बने हैं, इनको आप देख लो और ऐसे आप भी अपने क्वेश्चंस बना लेना। और ध्यान देना कि जो भी स्किल वाले हैं उसमें आप बच्चे से कुछ क्रिएटिव वर्क कराओ, ड्राइंग करा दो कोई, वो सारे आ जाएंगे इसके अंदर। इसका पूरा आप स्क्रीनशॉट ले लो और ऐसे ही इससे रिलेटेड है, बस आप अपनी लैंग्वेज चेंज कर देना, आप अपने चैप्टर के अकॉर्डिंग ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लेना, तो आपका पूरा जो असाइनमेंट है वो बन जाएगा। और फिर जो मैंने आपको बताया था सीक्वेंस, तो मैंने आपको पहले से बता दिया कि कैसे क्या चीज़ पहले रखनी है, फिर कैसे ब्लू प्रिंट आएगा, फिर उसके बाद क्या क्या क्या, फिर आपको डायग्राम भी बना लेना है और फिर एंड में निष्कर्ष निकाल के अपनी फ़ाइल पूरी ओवर कर देनी है। ये मैंने आपको बहुत ही आसान भाषा में और ऐसे बताया कि आप ये खुद से अप्लाई कर सको। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना, ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना। और अभी भी आपको और कुछ फाइल्स के ऊपर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप comments box में कमेंट करो ताकि मैं उसके ऊपर आपके लिए वीडियो बना सकूँ। Okay, thank you.